आज के इस वीडियो में हम लोग सीखेंगे, यदि आप अपने स्क्रीन के माध्यम से वीडियोज़ रिकॉर्ड करते हैं, यानी कि आप अपने स्मार्टफोन से स्क्रीन रिकॉर्डेड वीडियोज़ बनाते हैं, तो आप उस स्क्रीन रिकॉर्डेड वीडियो का एडिटिंग एक बेहतरीन तरीके से कैसे कर सकते हैं। जैसा कि आप तक आपने मेरे सारे वीडियोज़ देखे होंगे, उसमें हम अच्छे तरीके से एडिट करके एक अच्छा सा कंपनी का mobile frame लगा करके एक अच्छा सा लुक देते थे। तो आज की इस वीडियो में हम आपको यही बताने वाले हैं कि आप भी अपने वीडियो एडिटिंग के दौरान, यानी कि स्क्रीन रिकॉर्डेड वीडियो के एडिटिंग के दौरान उसमें अच्छा सा मोबाइल का फ्रेम कैसे लगा सकते हैं, ताकि आपके वीडियो परफेक्ट लगे कि हाँ कोई पर्सन मोबाइल में ही देख रहा है, लाइव दिखे उनको कि ये मोबाइल में ही चल रही है। तो यही सीखने वाले हैं। आप अपने रिकॉर्ड किए गए वीडियो में लैपटॉप या कंप्यूटर का भी फ्रेम लगा सकते हैं। हम यहाँ पर आपको लैपटॉप, कंप्यूटर और मोबाइल फ़ोन के जो फ्रेम हैं वो तीनों लगाना सिखाएंगे। तो चलिए सीखते हैं।
तो चलिए सबसे पहले जानते हैं जो मोबाइल फ़ोन है उसके फ्रेम पीएनजी फॉर्मेट में डाउनलोड करना। तो इसके लिए आना होगा आपको क्रोम ब्राउज़र में। उसके बाद आप गूगल में आए और यहाँ से सर्च करें। जैसा कि हमने यहाँ से सर्च किया mobile frame P N G H D, आपको भी सर्च कर लेना है। आप यहाँ पर किसी कंपनी का भी नाम दे सकते हैं, किस कंपनी का आपको मोबाइल फ़ोन का फ्रेम चाहिए। जैसा कि हमने यहाँ से आईफोन मारा, आईफोन सर्च किया, हम इसे पहले मोबाइल वाली जो वर्जन है उसमें कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमें आईफोन के बहुत सारे पीएनजी फॉर्मेट के फ्रेम मिले। हम इस इमेज वाली सेक्शन में आए, उसके बाद हमें एक यहाँ एचडी का ऑप्शन मिला तो हमने इस पर क्लिक किया। उसके बाद हमें यहाँ पर बहुत सारे आईफोन के पीएनजी फॉर्मेट के जो फ़ोटोज़ है वो दिखने को मिल रहे हैं। आप यहाँ से कोई सा भी एक डाउनलोड कर ले जो आपको अच्छा लगता है, जो आप अपने वीडियो में यूज़ करना चाहते हो। तो चलिए हम ये जो ब्लैक है इसको हम यूज़ कर लेते हैं, ब्लैक एंड वाइट है। तो सिंपल आप इसे डाउनलोड कर ले इस तरीके से। अगर इसकी बैकग्राउंड पीएनजी फॉर्मेट में है तो कोई बात नहीं, हम यहाँ से पहले इंटरनेट एक्सेस को बंद करते हैं। अगर नहीं है तो आप पिक्सल लैब का इस्तेमाल कर सकते हैं। इस तरीके से आए पिक्सल लैब में और इस वाली पर क्लिक करें और इस ट्रांसपेरेंट वाली कलर को लें और इसे डिलीट कर दें और इस प्लस वाली आइकन पर क्लिक करें, फ्रॉम गैलरी पर जाएं। उसके बाद आपने जो भी हाल ही में वहां से डाउनलोड किया है, यदि वह पीएनजी फॉर्मेट में नहीं है, जैसा कि आप देख सकते हैं इसका जो बैकग्राउंड है फिलहाल वाइट है। तो इस तरीके से आप इसे सेलेक्ट कर लें और सिंपल इस तरीके से पहले आप इसे ड्रैग करें, जैसा कि हम यहाँ पर आपको लाइव ड्रैग करके दिखा रहे हैं। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन आपको मिल जाता है बैकग्राउंड इरेजर का, यानी कि बैकग्राउंड हटाने का, बैकग्राउंड कलर। तो इस पर आप क्लिक करेंगे, उसके बाद इसे ऑन कर देंगे तो इसका जो बैकग्राउंड का वाइट है वो हट जाएगी और यह प्योर ट्रांसपेरेंट हो जाएगा। तो इस तरीके से आप इसे एडजस्ट कर ले और सिंपल इस सेव पर क्लिक करें, इसे आप सेव कर ले। इस तरीके से आप किसी भी लैपटॉप या अन्य मोबाइल फ़ोन का भी पीएनजी फॉर्मेट ले सकते हैं। तो फिलहाल ये फ़ोटोज़ जो था मेरे फ़ोन में पीएनजी फॉर्मेट में हो चुका है। चलिए अब हम चलते हैं काइनमास्टर में और वहाँ पर आपको लाइव इसे एडिटिंग के दौरान यूज़ करके दिखाते हैं। तो ये आए हम अपने मोबाइल फ़ोन के काइनमास्टर में।
उसके बाद हम यहाँ प्लस पर क्लिक किए और सिक्सटीन टू नाइन रेशियो में इसको सेलेक्ट किए और यहाँ से हम एक अच्छा सा बैकग्राउंड ले लिए, जैसा कि हम कोई कलर ही ले लेते हैं। चलिए हम इस वाली वाइट वाली कलर को ही लेते हैं। तो ये मेरा एक वाइट बैकग्राउंड में आ गया। उसके बाद आपको अपने वीडियोज़ को लेना है, तो चलिए हम मीडिया फाइल में गए और यहाँ से अपना screen recorded video ले लेते हैं। तो एक screen recorded video हमने लिया है, इसे हमने यहाँ पर सेलेक्ट किया कुछ इस तरीके से। फिलहाल हम इसका आवाज़ बंद कर देते हैं ताकि आपको डिस्टर्ब ना हो। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं वीडियो आ गए हैं। अब हमें इसमें फ्रेम को ऐड करना है। तो सिंपल इस तरीके से आप पहले वीडियो को एडजस्ट कर ले, उसके बाद आपको वीडियो को कहीं से टच नहीं करना है, यानी कि इसकी जो जगह है यहाँ से इसको इधर उधर मूव नहीं करना है। इस तरीके से करेंगे तो यह मिड में आ जाएगा, जैसे कि आपको लाइनिंग दिख रही होगी। तो ये मिड पोजीशन में आ गया, दोनों तरफ से लाइनिंग दिख रही है। तो यहाँ पर आपको सेट कर लेना है। उसके बाद टिक मार्क पर क्लिक करें और फिर से जा इस लेयर वाली ऑप्शन पे और इस मीडिया पर क्लिक करें और यहाँ से आपको लेना है जो भी आपने पी एन जी में वहाँ से बनाया है पिक्सल लैब से। अगर आपको नेट पर डायरेक्ट पी एन जी मिल जाता है तो आपको पिक्सल लैब में वो बनाने की ज़रूरत नहीं है। ये गए हम पिक्सल लैब में। उसके बाद नीचे हमें यह देखने को मिला तो हम इसे सेलेक्ट किए। यहाँ से हम इसे वही वाली इफेक्ट दे देते हैं जो कि हमने पहले उसमें दिया था, इस तरीके से, ताकि ये दिखने में थोड़ा अलग लगे। उसके बाद आपको सिंपल इस तरीके से एडजस्ट कर लेना है, जैसा कि हम एडजस्ट कर पा रहे हैं। फिलहाल ये जो मेरा मोबाइल है वो सैमसंग है और हम इसमें आईफोन का फ्रेम लगा रहे हैं, हो सकता है परफेक्ट ना दिखे। इस तरीके से आपको भी एडजस्ट कर लेना है, जैसा कि आप देख सकते हैं। इतना करने के बाद आप अपने प्रोजेक्ट तक इसे बढ़ा लें, जैसा कि हमने इसे बढ़ा लिया। कहीं कहीं यह नहीं दिख रहा है तो आप यहाँ से एडजस्ट कर सकते हैं, वीडियो को सिलेक्ट करके थोड़ा साइज़ में छोटा कर सकते हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं परफेक्ट दिख रहा है। उसके बाद हम इसे यहाँ से और सारे इफेक्ट दे सकते हैं इसमें। इस तरीके से करने के बाद आप अपना प्रोजेक्ट एक्सपोर्ट करने से पहले एक बार इस पर टैप करेंगे और यहाँ थ्री लाइन पर क्लिक करेंगे और ब्रिंग फ्रंट रखेंगे। इसे ऑलवेज आपको ब्रिंग फ्रंट रखना है। हो सकता है एडिटिंग के दौरान जब आप एडिटिंग करेंगे उस समय यह कट हो जाए या बैक में चला जाए। होता है इस तरह कि अगर आप इस वीडियो को कट करते हैं, जैसा कि हमने इसे सेलेक्ट किया यहाँ से, तो आप देखेंगे कि जो लेयर है इधर वाली लेयर ये टॉप में आ गई है इस वीडियो को, और अभी फ्रेम पीछे चला गया है। और इस वीडियो के आप देखेंगे तो ये जो फ्रेम है आगे आ गया है और जो इसके लेयर है वो पीछे चल गया है। तो आप इसके दूर करने के लिए इसे दूर करने के लिए सिंपल आप इस फ्रेम वाले लेयर पर क्लिक करेंगे इस और यहाँ पर सेलेक्ट कर इसे bring to front, always front में रखना है। उसके बाद आप एक्सपोर्ट करेंगे तो आपका जो बैकग्राउंड है वो हट जाएगा, यानी कि बैकग्राउंड में जो भी है वो हट जाएगा। अगर आप चाहते हैं इसे फुल एच डी में करना तो सेम उसी तरीके से आप कर पाएंगे। यहाँ से आप इसे इस तरीके से रोटेट कर लें। अगर आप लैपटॉप स्क्रीन भी लगाना चाहते हैं तो ठीक इसी तरीके से लगा सकते हैं। उसके बाद फिर से आप अपने इस फ्रेम को भी रोटेट कर ले और इसे अच्छे तरीके से एडजस्ट कर ले, जैसा कि आपने हमारे अधिकांशतः वीडियो में देखा होगा इस तरीके से हमने यूज किया हुआ है।
इस तरीके से आप ले सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं परफेक्ट तरीके से मैच कर रहा है अगर आपका वीडियो लैंडस्केप मोड में रिकॉर्ड हुआ है। इस तरीके से करने के बाद सिंपल आप एक्सपोर्ट करके आप अपने वीडियोस को एक्सपोर्ट कर सकते हैं।
तो फाइनली दोस्तों वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अगर यह वीडियो आपको अच्छा लगा है तो इसे लाइक कर अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमें कमेंट में ज़रूर बताइएगा कि ये मेरा पहला फेस कैम वीडियो कैसा रहा, हम अच्छे से इंटरफेस कर रहे हैं कैमरे के सामने या नहीं। अगर हमें कोई एरर हुई हो, हमसे कोई एरर हुई हो तो हमें क्या इंप्रूव करनी चाहिए कमेंट बॉक्स में बताइए। हम कोशिश करेंगे कि अगले आने वाले फेस कैम वीडियोज़ में हम अच्छे तरीके से आपके सामने कैमरे के सामने यानी कि आपसे यानी कि कैमरे से इंटरफेस कर पाएँ। मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।